नमस्कार, स्वागत है आप सभी का nbsc news में। मैं हूं आपके साथ दीपिका। देश भर में 18 से 44 साल के लोगों का वैक्सीनेशन शुरू होने के साथ ही वैक्सीन सेंटर्स पर जमकर भीड़ उमड़ रही है। इसी तरह आज बाड़मेर के भियांड में भी वैक्सीन सेंटर पर भारी भीड़ उमड़ी पड़ी। वैक्सीनेशन सेंटर्स पर ज्यादा भीड़ के कारण सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं हुई। आप देख सकते हैं किस तरह यहां सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई जा रही है। यही नहीं, भीड़ को काबू करने के लिए पुलिस की भी मदद लेनी पड़ रही है। भियांड में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के साथ ही देश भर में 18 से 44 साल के लोगों के वैक्सीनेशन का दौर भी शुरू हो चुका है। हालांकि कोरोना वैक्सीन की कमी की वजह से पिछले कुछ दिनों में वैक्सीनेशन की रफ्तार में कमी देखने को मिल रही है और अधिकांश वैक्सीनेशन सेंटर्स पर बेकाबू लोगों की भारी भीड़ जमा है। यही नहीं, कई जगह तो अस्पताल प्रशासन हो या फिर वैक्सीनेशन सेंटर, अधिकतर को पुलिस की मदद लेनी पड़ रही है। इसी बीच शिव के भियांड पीएससी में शनिवार को 18 से 44 साल के लोगों का वैक्सीनेशन शुरू हुआ। अस्पताल में 18 से 44 साल की उम्र के लिए मात्र 200 वैक्सीन स्लॉट ही उपलब्ध थे, लेकिन यहां उससे भी अधिक लोग काफी संख्या में वहां पहुंच गए। इनमें से अधिकतर लोगों ने वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ था। जब ज्यादा भीड़ से हालात बिगड़ने लगे तो अस्पताल प्रशासन के हाथ पैर फूल गए और अफरा तफरी मच गई। इस पर वहां पुलिस बुलानी पड़ी, तब जाकर वैक्सीनेशन का काम सुचारू हो पाया। भियांड पुलिस द्वारा अस्पताल में मौजूद लोगों का कोरोना गाइडलाइन का पालन करवाते हुए वैक्सीनेशन करवाया गया। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही और तमाम खबरों में बने रहने के लिए जुड़े रहिए nbsc news के साथ। नमस्कार।